हेलो भाइयों एवं बहनों, आप कैसे हैं? आशा करते हैं आप सब अच्छे एवं स्वस्थ होंगे। आज हम आप लोगों के लिए एक नई रेसिपी लेकर के आए हैं, आलू मटर पालक की सब्जी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। आलू मटर पालक की सब्जी बनाने के लिए हमने एक कटोरी मटर लिया है, इसके दाने ले लिए हैं, एक आलू लिया है मैंने, टमाटर लिए हैं दो, दो प्याज लिए हैं, कुछ लहसुन की कलियाँ ली हैं, अदरक का एक टुकड़ा ले लिया है, दो हरी मिर्च ले ली है मैंने। पालक हमने दोस्तों 250 ग्राम पालक ली थी, उसको ये देखिए मैंने इस तरीके से बारीक काट लिया है। ये बहुत ही ताज़ी फ्रेश पालक है। आजकल सर्दियों में पालक बहुत अच्छी आ रही है मार्केट में और बहुत ही पौष्टिक होती है, ये आयरन से भरपूर होती है पालक। इसको सर्दियों में अवश्य खाना चाहिए, सप्ताह में कम से कम एक बार तो खाना ही चाहिए। पालक बहुत फ़ायदेमंद होती है। आलू को हमने जो है बारीक काट लिया है, ये देखिए इस तरीके से इसको काट लेंगे, स्क्वायर में इनको काटेंगे और प्याज को भी काट लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। टमाटर भी काट लेंगे इस तरीके से बारीक, ये देखिए। ये बढ़िया सा आजकल टमाटर भी मार्केट में बहुत अच्छा आ रहा है साथियों। सर्दियों में टमाटर भी बहुत अच्छा आता है मार्केट में, देसी टमाटर मिलता है जिसकी खटास बहुत अच्छी होती है। दो हरी मिर्च ली थी साथियों, उनको भी काट लेंगे इस तरीके से। हरी मिर्च दोस्तों कैंची एक छोटी सी मैं रखता हूँ, उससे काटता हूँ। आप चाहें तो एक रख लें कैंची, उससे काटिए, बहुत आसानी से कटता है और हाथ में मिर्च लगती भी नहीं है। इस तरीके से ये देखिए सारी चीज़ें मैंने आलू, टमाटर, प्याज सब काट लिया है। गैस को ऑन करेंगे, इस पर कढ़ाई चढ़ाएंगे दोस्तों। कढ़ाई में बनाएंगे ये सब्जी। कढ़ाई गर्म होने देंगे। कढ़ाई गर्म हो गई, अब इसमें हम मस्टर्ड ऑयल सरसों का तेल डालेंगे। सरसों के तेल में बनाएंगे साथियों। सरसों के तेल में सब्जी बहुत अच्छी बनती है, बहुत बढ़िया बनती है। आप जो तेल इस्तेमाल करते हो उसमें बनाएं, रिफाइंड या देसी घी। तेल गर्म हो गया साथियों, उसमें थोड़ा सा जीरा डालेंगे।
जीरा डाल देंगे, जीरा चटकने देंगे। जीरा पक गया है लगभग। अब इसमें हम थोड़ी सी हींग डालेंगे। हींग से फ्लेवर बहुत अच्छा आ जाता है, बहुत अच्छी खुशबू आती है। अब इसमें कटा हुआ प्याज डाल देंगे। प्याज को थोड़ा सा पकाएंगे इस तरीके से। इसमें कटा हुआ लहसुन अदरक डाल देंगे। हरी मिर्च काटी थी वो डाल देंगे। प्याज को अच्छा सा भूनेंगे, ये सब गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे। अब इसमें टमाटर डाल देंगे। तो टमाटर मैंने दो काट के रखे थे वो इसमें डाल देंगे और इनको पकाएंगे। इसमें स्वादानुसार नमक डालेंगे साथियों, नमक आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। हल्दी डालेंगे एक चम्मच, गरम मसाला डालेंगे आधा चम्मच, धनिया पाउडर डालेंगे आधा चम्मच, कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे पौना चम्मच, कुटा लाल मिर्च डालेंगे आधा चम्मच और इसको अच्छे से चलाएंगे, पकाएंगे, भूनेंगे। जब मसाले से अच्छी खुशबू आने लगेगी तब फिर इसमें हम कटा हुआ आलू डालेंगे। थोड़ा सा पकाएंगे आलू ये। इसमें मटर छिला हुआ डाल देंगे, मटर के दाने डाल देंगे। पालक साथियों अभी नहीं डालेंगे, अभी यही दो चीज़ें इसमें पकाएंगे अच्छे से।
इनको ढक देंगे तीन चार मिनट के लिए। और पानी इसमें आवश्यकता होगी तो थोड़ा डाल देंगे, नहीं तो नहीं डालेंगे क्योंकि हमें सूखी सब्ज़ी बनानी है। चार मिनट हो गए हैं दोस्तों, खोल के देखेंगे क्या पोजीशन है। ये देखिए, बहुत अच्छी सब्ज़ी बन रही है। हमने इसमें साथ में पानी नहीं डाला है। प्याज, टमाटर जो है उसी में ये सब्ज़ी पक रही है। इसको और दो मिनट के लिए ढकेंगे। दो मिनट हो गए हैं। अब इसको देख लेंगे कि कितना क्या है पोजीशन इसकी। बहुत बढ़िया सब्ज़ी पक रही है। देखिए मैंने बिल्कुल पानी नहीं डाला इसमें। अब हम इसमें पालक डालेंगे। आलू करीब अस्सी परसेंट पक गई है। पहले अगर पालक डाल देंगे तो वो काली पड़ जाएगी, इसलिए इसका हरापन ना ख़त्म हो, इसलिए हमने बाद में, क्योंकि पालक एक दो मिनट में पक जाएगी, पालक पकने में टाइम नहीं लगता है। अब इसको ऐसे ही ढक करके दो मिनट तक पकाएंगे। दो मिनट हो गए हैं साथियों। ये देखिए पालक पक गई है बिल्कुल, बहुत अच्छी पालक पक गई है और इसका बिल्कुल हरापन अभी बरकरार है। सब्जी से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। देखिए साथियों, बहुत बढ़िया सब्जी बनकर तैयार हुई है पालक आलू मटर की। इसको एक मिनट के लिए और ढकेंगे। एक मिनट हो गया है। ये देखिए बहुत अच्छी सब्जी बनकर तैयार हुई है साथियों। हींग डाली थी, उसकी बहुत बढ़िया खुशबू आ रही है। मसालों की भी बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। इसको प्लेट में सर्व कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, फटाफट बनकर सब्जी तैयार हो गई है और बहुत अच्छी सब्जी बनी हुई है आलू पालक मटर की। बहुत बढ़िया सब्जी बनी है और बहुत ही आसान बनाने का तरीका है साथियों इसका। तो बहनों एवं भाइयों, अगर मेरा बनाने का तरीका आपको अच्छा लगा हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें एवं कमेंट करें तथा पूरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हों तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you very much.